नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिखाधूरिया उत्राखन के गड़वाल हिमाले में स्थित विश्व प्रसिद बद्रिनात धाम के कपाट शधालों के लिए इस साल 18 मई को खोद दिये जाएंगे इसके साथी इस साल की चार धाम यात्रा भी शुरू हो जाएगी आपको बता दे बसंत पंचमी के मौके पर नरेंद्र नगर स्थित टेरी राजवंश की दरबार में आयुजित समारों में बद्रीनात मंदिर को खोले जाने का शुब मूर्थ निकाला गया चार धाम देवस्थानम बोड के सूत्रों के मुताबिक भगवान विश्णु को समर्पित बद्रीनात धाम के कपाट 18 माई को ब्रह्म मूर्थ में सुबह सवा 4 बजे खोलेंगे वहीं शिवरात्री के मौके पर केदारनात धाम के कपाट खोलने की तारीक तैह होगी आपको बता दे गंगोतरी और यमुनोतरी के कपाट हर साल अक्षित रुत्या पर खोलते हैं इस साल अक्षित रुत्या 14 माई को है आपको बता दे चमोली जिले मेसित बद्रीनात धाम के कपाट पिछली साल शीत काल के लिए 19 नवंबर को बंध होय थे बद्रीनाथ सहित चार धामों के कपाट हर साल अक्टूबर नवंबर में सद्यों में बंध हो जाती हैं जो अगले साल फिर अप्रेल मई में खुलती हैं इस साल 18 मई को बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलेंगे वहीं शिवरात्री के मौकी पर किदारनाथ और यमुनोतरी गंगोत्री धाम के कपाट खूलने की तारीक भिखोशित की जा सकती हैं आई आपको बताती हैं बद्रीनाथ धाम से जुड़ी कुछ खास पाती मानेता है कि पुराने समय में भगवान विश्णु जी ने इसी क्षेत्र में तपस्या की थी उस समय महालक्ष्मी ने बद्री यानि की बेर का पेड बन कर विश्णु जी को चाया प्रदान की थी लक्ष्मी जी के समर्पन से भगवान प्रसन हुए विश्णु जी ने इस जगह को बद्री नात नाम से प्रसिद होनी का वर्दान दिया था नर नारायन ने बद्री नामक वन में तब किया था यही उनकी तपस्यास थाली थी महा भारत काल में नर नरायन ने श्री कृष्ण और अर्जुन के रूप में अफ्तार लिया था आपको बता दें यहां श्री योग ध्यान बदरी, श्री भविश्य बदरी, श्री वृत बदरी, श्री आदी बदरी इन सभी रूपों में भगवान बद्रीनाद यहां निवास करती है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अबडेट्स के लिए आप बने रहें One India Hindi के साथ